Hello guys, welcome to all of you J K Scope. So guys, इस वीडियो में आपके साथ क्लास फोर्थ की अपकमिंग सेकंड लिस्ट का Approximately cut-off क्या रहेगा वो शेयर करूंगा। सो cut-off शेयर करने से पहले बता दूं आपको, इस cut-off को तैयार करने के लिए मैंने जो है आपकी फर्स्ट लिस्ट का cut-off क्या था उसको प्रॉपर पूरी तरह से एनालाइज किया है। Then उसके बाद ओवरऑल वैकेंसी को एनालाइज किया है, ठीक है। उसके बाद जो है आपका U T wise, division wise, then district wise क्या क्या वैकेंसी थी, क्या क्या वैकेंसी अभी तक फिल्ड अप हो चुकी है। सो प्रॉपर होल स्टडी करके इस cut-off को जो है मैंने तैयार किया है। ओके, सो अगर मैं cut-off की बात करूं, as it is my concern, approximately cut off यही रहेगा, पॉइंट का इधर उधर फर्क हो सकता है बट Approximately I think यही रहेगा। ओके, सो मैं आपको U T wise, division wise, then district wise आपका cut-off आपके साथ शेयर करूंगा। सो, आप अकॉर्डिंग टू your number, ठीक है, आपके जो मार्क्स वगैरह हैं according to your marks you can check where you fall, ठीक है, आप कहाँ पे फॉल करते हैं वो आप चेकआउट कर सकते हैं। ओके, सो हम अगर ओवरऑल वैकेंसी की बात करें तो ओवरऑल वैकेंसी जो थी eight thousand five hundred seventy five overall vacancy थी। Okay, clear. तो फर्स्ट जो लिस्ट आई थी उसमें जो है five thousand one hundred seventy five vacancy को फिलअप कर दिया गया है। ओके, तो कितनी वैकेंसी जो है अभी वेकेंट बची है, वो बची है three thousand four hundred. Okay, उनमें से भी अभी पी डब्ल्यू की कुछ वैकेंसी जो है उसको फिलअप करना है, उसकी वेरिफिकेशन चल रही है। क्लियर। तो हम मान के चल सकते हैं कि हमारे पास जो है तीन हज़ार पोस्टें अभी जो है वेकेंट है। ओके, तो उन्होंने रिसेंटली जो नोटिस निकाला तो उन्होंने कहा है वन पॉइंट रेशियो फोर की जो है इस पर आपको जो है रखा जाएगा, यानी एक पोस्ट पे चार बच्चों को रखा जाएगा। क्लियर। तो Approximately हम मान सकते हैं कि बारह हज़ार बच्चों को इन किया जाएगा। क्लियर। ओके, सो आपने ये नहीं देखना है कि आप अपनी डिवीज़न में फॉल कर रहे हैं बारह हज़ार के सीरियल नंबर पे तो आप इन हो, वो नहीं देखना आपको। आपको यूटी भी देखना है, आपको यूटी में चेक करना है कि आप यूटी में कहाँ कौन से सीरियल नंबर पे फॉल कर रहे हो, फिर आपको डिवीज़न में भी चेकआउट करना है, ठीक है, फिर आपको वहाँ पे आपकी डिस्ट्रिक्ट में भी चेकआउट करना है। सो, उसके साथ साथ आपको ये भी चेकआउट करना है कि कौन कौन सी वैकेंसी फिलअप हो चुकी है, ठीक है, कौन कौन सी वैकेंसी जो वेकेंट पड़ी है, कौन कौन सी कैटेगरी की पोस्टें जो है अभी हैं, कौन कौन सी नहीं है। सो प्रॉपर पूरी तरह से आप, आपको एनालाइज करके फिर आपको जो है आगे का देखना है। सो, मैं अगर अगर cut-off यूटी की बात करूं तो जो फर्स्ट लिस्ट का cut-off था जनरल का, ठीक है, उनका था fifty three point nine nine. Okay, तो अभी Approximately जो cut-off जा सकता है आपका वो जा सकता है फिफ्टी वन प्लस, ठीक है। जिन जिन स्टूडेंट के जिनके नंबर जो हैं फिफ्टी वन से ऊपर हैं, ठीक है, वो जो है उनके चांसेस पूरी तरह से उनके चांसेस हैं इन होने के। ओके, then अगर मैं वहीं आर बी आई की बात करूं, एज अ यूटी डिवीजन की बात करूं आर बी आई की, तो जो फर्स्ट cut-off था वो क्या था फिफ्टी पॉइंट फिफ्टीन। ओके, तो अब उनका जो cut-off जा सकता है वो जा सकता है फोर्टी सेवन प्लस। ओके, जिनके बच जिन स्टूडेंट के मार्क्स जो है फोर्टी सेवन प्लस हैं उनके चांसेस मोस्ट हैं इन होने के। ओके, then S C की बात करूँ मैं यूटी में, तो एस सी का जो पहले cut-off था वो था forty five point zero five. Okay, तो अब जो cut-off जा सकता है Approximately फोर्टी थ्री प्लस, ठीक है। वहीं एस टी का जो था फोर्टी पॉइंट सेवेंटी थ्री, अब जो जा सकता है seventy thirty seven point fifty plus. Okay, वहीं मैं बात करूं ए एल सी और आई बी की, तो उनका यू टी में जो cut-off था फर्स्ट लिस्ट में वो क्या था, forty six point zero nine. तो अब जो है cut-off जा सकता है, ठीक है, दो तीन चार नंबर का फर्क होगा, इससे ज़्यादा फर्क नहीं होगा, मैं पहले बता दूं आपको, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे जो हैं जो है यहाँ पे फॉल कर रहे हैं। वहीं मैं अगर बात करूँ A L C I B की, तो इसमें भी कम से कम जो है फोर्टी थ्री से लेकर forty six point zero nine तक जो है कम से कम हज़ार बच्चे जो है इसमें फॉल कर रहे हैं, ठीक है। इसलिए आपको मैं जो प्रॉपर एनालाइज करके cut-off बता रहा हूँ, ठीक है, ये मत सोचना है कि इतना कम cut-off क्यों बता रहा हूँ, तो इतना cut-off ही जाने वाला है, ये याद रखना, ठीक है, इससे ज़्यादा cut-off नहीं जाने वाला है, क्लियर, ओके। हाँ, आप इन हो सकते हो, शॉर्टलिस्ट आपको किया जा सकता है, बट cut-off यही रहेगा, ओके। ई डब्ल्यू एस की बात करूँ तो forty eight point thirty five पहले था, अब जो है cut-off जाने के चांसेस है फोर्टी फाइव रहेगा, ओके। वहीं पी एस पी की बात करूँ यू टी में forty one point forty six था, अब जो है thirty eight point fifty के चांसेस हैं, ठीक है, इससे ऊपर वाले जिनके मार्क्स हैं उनके चांसेस हैं इन होने के। वहीं अगर मैं ई एस एम की बात करूं एक्स सर्विस मैन की, तो उनका twenty nine point six two था, तो अब जो है उनके जो है चांसेस ट्वेंटी सेवन या फिर ट्वेंटी सिक्स से प्लस होंगे जिनके मार्क्स उनके चांसेस है। अब मैं आपको जो है cut off of Jammu division, ठीक है, जम्मू डिवीजन का cut-off बताऊं आपको। अगर मैं जो जो बच्चे जम्मू डिवीजन में हैं, आपकी देखो आपकी प्रेफरेंस को भी चेकआउट किया जाएगा कि आपने प्रेफरेंस क्या भरी है, उसको भी डिपेंड करेगा कि आपकी प्रेफरेंस क्या है, ठीक है, उसको भी चेकआउट किया जाएगा, ये भी याद रखना, ठीक है। सो अगर हम बात करें जम्मू डिवीजन की, तो पहले जो ओ एम का cut-off था वो था forty seven point five six, तो अब जो चांसेस है cut-off के वो फोर्टी फाइव प्लस ही रहेगा, ठीक है, जिनके फोर्टी फाइव प्लस मार्क्स है उनके मोस्ट चांसेस है इन होने के, क्लियर। वहीं मैं बात करूं आर बी ए की, तो forty three point zero six पहले था, तो अब फोर्टी प्लस होने के चांसेस है। एस सी के जो था वो था फोर्टी थ्री पॉइंट फोर, अब जो है फोर्टी प्लस वाले इन होने के चांसेस है। एस टी की वहीं बात करूं तो पहले था thirty seven point zero two, तो अब जो है थर्टी फोर प्लस वाले के चांसेस हैं, ठीक है। वहीं forty three point six one A L C और आई बी के था, फोर्टी प्लस वाले के चांसेस हैं। थर्टी थर्टी एट जो था ई डब्ल्यू एस का था, थर्टी फाइव वालों के चांसेस फुल हैं। वहीं पी एस पी की बात करूँ मैं अगर जम्मू डिवीज़न की, तो थर्टी फोर पॉइंट एट था, वहीं जो है थर्टी वन वाले के इन है। वहीं बात करूँ अगर मैं सोशल कास्ट की, तो forty four point thirty eight था, फोर्टी वन पॉइंट फिफ्टी वाले जो है उनके चांसेस हैं। वहीं बात करूँ ई एस एम की एक्स सर्विस मैन की, तो ट्वेंटी फाइव था पहले, तो अब जो है ट्वेंटी टू, जो जिनके ट्वेंटी टू से प्लस मार्क्स हैं उनके चांसेस मोस्ट बन रहे हैं, क्लियर, ओके। तो मैं यहाँ पे अगर कश्मीर डिवीज़न की बात करूँ, ठीक है, आप कश्मीर डिवीज़न का देख लेते हैं। ओ एम की बात करूँ जनरल की, तो forty eight point nine nine पहले था, अब फोर्टी सेवन से प्लस जिनके मार्क्स हैं उनके चांसेस बढ़ रहे हैं, ओके। Then R B A की बात करूँ तो फोर्टी पॉइंट ट्वेल्व था, उसके बाद फोर्टी टू वाले इन हैं। Thirty eight point zero six जो एस सी वालों का था, अब थर्टी फाइव वाले इन हैं, ओके। वहीं एस टी की बात करूं तो उनका जो पहली लिस्ट का cut-off था वो thirty point thirty five point seventy seven था, अब जो थर्टी टू पॉइंट फिफ्टी वाले जो प्लस वाले जो जिनके मार्क्स हैं उनके मोस्ट चांसेस है इन होने के, ओके। वहीं ए एल सी और आई बी की बात करूं मैं कश्मीर डिवीजन की, तो पहले जो उनका cut-off था वो क्या था, thirty seven point zero six, okay. इस वाली लिस्ट में जो आपका cut-off रह सकता है Approximately वो thirty four point thirty four plus, ठीक है, जिनके मार्क्स जो हैं ठीक है, चौंतीस से ऊपर हैं या फिर थर्टी थर्टी फोर से ऊपर हैं, उनके मोस्ट चांसेस है इन होने के। ओके, उनसे कम जिनके मार्क्स हैं मैं उनके चांसेस नहीं बता सकता कि उनके चांसेस हैं, क्योंकि वैकेंसी काफ़ी कम है, काफ़ी सारे बच्चे जो हैं जिनके अच्छे मार्क्स भी हैं, ठीक है। तो वहीं मैं बात करूं यहाँ पे ई डब्ल्यू एस की, तो thirty eight point twenty six पहले था, अब जो चांसेस हैं थर्टी फाइव पॉइंट ट्वेंटी जो है प्लस जो है इनके चांसेस हैं, ठीक है। वहीं मैं बात करूं पी एस पी की, तो जिनका कश्मीर डिवीज़न में cut-off पहले था thirty four point fifty five, तो अब जो है जि, जिनके मार्क्स जो है thirty one point fifty plus हैं, उनके जो है चांसेस हैं मोस्ट इन होने के। ओके, सोशल कास्ट की बात करूं तो forty three point sixty two, then अब जो cut-off रहेगा वो forty one point fifty plus रहने वाला है। ओके, ई एस एम की बात करूं तो नाइन्टी पॉइंट फिफ्टी वन पहले था, अब जो है सिक्सटी पॉइंट फिफ्टी जो है cut-off के चांसेस बन सकते हैं। क्लियर। मैं पहले बता दूं आपको तीन से चार नंबर का फर्क रहने वाला है, इससे ज़्यादा फर्क नहीं रहने वाला, आप भूल जाओ, क्योंकि कितने बच्चे जो है ग्रेजुएशन वाले बाहर हो जाएंगे, कितने की वेरिफिकेशन रुक जाएगी, ठीक है, किन कितने की वेरिफिकेशन जो है मतलब नहीं होगी, या फिर आ, मतलब वेरिफिकेशन के टाइम जो है आउट हो जाएंगे, ठीक, कितने बच्चे होंगे। बट अगर बात करूँ मैं इन इन मार्क्स की, तो अगर मैं वही बात करूँ, अगर ओ एम जनरल की अड़तालीस से अट्ठानवे की निन्यानवे की बात करूँ, यहाँ से सैंतालीस से अड़तालीस पॉइंट नाइन नाइन की बात करूँ, इनमें इनमें दोनों में से इन दोनों में भी हज़ार बच्चे हज़ार प्लस बच्चे जो हैं यहाँ पे फॉल कर रहे हैं, तो आप मान सकते हैं कितना cut-off जा सकता है, ठीक है। तीन हज़ार वैकेंसी है, अगर यही कश्मीर डिवीज़न में जो है हज़ार बच्चे ले लिए जाएंगे तो बाकी वाली डिवीज़न कहाँ जाएगी, ठीक है। इसलिए मतलब थोड़े थोड़े जो है कैंडिडेट्स वहाँ से चुने जाएंगे। ओके, कुछ कश्मीर डिवीज़न चुने जाएंगे, कुछ जो है जम्मू डिवीज़न जम्मू डिवीज़न देखे जाएंगे, कुछ यू टी में देखे जाएंगे, कुछ जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज उठाए जाएंगे। ओके, सो अब मैं आपको डिवीज़न वाइज बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको डिस्ट्रिक्ट ऑफ जम्मू डिवीज़न का बता दूँ, ठीक है। ये रहा जम्मू डिस्ट्रिक्ट में जो भी जम्मू डिवीज़न में जो भी डिस्ट्रिक्ट फॉल करती हैं उनका cut-off. अगर मैं जम्मू डिवीज़न की बात करूं, according to your number you can check, आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। पहले जो cut-off था जम्मू डिवीज़न का वो था fifty two point seventy six, okay. अब जो cut-off रहने के चांसेस वो फिफ्टी प्लस होने वाला है। वहीं आर बी आई की बात करूं forty six point five, forty three रहने वाला है, forty nine point twenty nine पहले था, अब जो है forty seven point twenty के चांसेस हैं। वहीं forty one point twenty five जो एस टी का अब फोर्टी एट प्लस रहने वाला है, sorry forty eight not thirty eight, okay, thirty eight plus होने के चांसेस है। वहीं बात करूं ए एल सी और आई बी की, तो फिफ्टी प्लस नाइन्टी नाइन पहले था, फोर्टी एट प्लस वाले के चांसेस हैं। वहीं बात करूं मैं ई डब्ल्यू एस की, तो जिन बच्चों के मार्क्स जो थे जिन बच्चों के मार्क्स जो forty three point fifty plus हैं तो उनके चांसेस पूरे पूरे इन होने के हैं। वहीं बात करूँ पी एस पी की, पहाड़ी स्पीकिंग की बात करूँ तो जिन बच्चों के मार्क्स थर्टी सिक्स प्लस हैं तो उनके मोस्ट चांसेस हैं इन होने के, ओके। वहीं मैं सोशल कास्ट की बात करूं तो जिन भी जिन्हें जितने भी बच्चे हैं जिनके फोर्टी नाइन प्लस मार्क्स हैं उनके चांसेस पूरे पूरे हैं इन होने के, ओके। वहीं ई एस एम की बात करूं तो थर्टी थर्टी थ्री प्लस जिनके मार्क्स हैं उनके जो है चांसेस है फुल आने के इन होने के, ओके। वहीं मैं कठुआ की बात करूं तो कठुआ वाले देख लें, यहाँ पे जो कठुआ डिस्ट्रिक्ट में फॉल कर रहे हैं, जिन भी जितने भी कैंडिडेट हैं, जितने भी स्टूडेंट जिनके मार्क्स जो हैं फोर्टी सेवन प्लस हैं उनके तो चांसेस हैं ही हैं इन होने के, ओके। वहीं फोर्टी थ्री प्लस वाले जो आर बी ए में हैं उनके चांसेस हैं। वहीं मैं बात करूं अगर एस सी की बात करूं, ठीक है, शेड्यूल कास्ट की बात करूं तो forty one point thirty plus वाले जितने भी कैंडिडेट कठुआ डिवीजन डिवीजन में जो है कठुआ डिस्ट्रिक्ट में फॉल कर रहे हैं उनके चांसेस बन रहे हैं यहाँ पे। वहीं मैं बात करूं एस टी की तो जिनके मार्क्स थर्टी सेवन प्लस हैं वो उनके फुल फुल चांसेस हैं इन होने के, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट वाइज बता रहा हूँ आपको। वहीं जो कठुआ कठुआ डिस्ट्रिक्ट के जो बच्चे जिनके जो ए एल सी या फिर आई बी से बिलोंग करते हैं, जिनके मार्क्स जो हैं forty one point fifty plus हैं, उनके तो मोस्ट चांसेस हैं इन होने के। वहीं मैं बात करूं ई डब्ल्यू एस की तो जिनके फोर्टी थ्री प्लस हैं, वहीं ई पी एस पी के थर्टी फाइव प्लस, वहीं सोशल कास्ट की बात करूं तो forty forty eight point fifty plus, वहीं ई एस एम की बात करूं तो थर्टी एट प्लस, ठीक है, जिनके थर्टी एट प्लस मार्क्स हैं उनके चांसेस है इन होने के। Okay clear, okay forty eight not sorry यहाँ पे ट्वेंटी एट है, ओके ट्वेंटी एट जिनके मार्क्स है ई एस एम के उनके फुल चांसेस है इन होने के। ओके, वहीं मैं अगर सांबा डिस्ट्रिक्ट की बात करूं, जो सांबा डिस्ट्रिक्ट वाले वो जहाँ पे देख लें, ठीक है, सांबा डिस्ट्रिक्ट का जो फर्स्ट cut-off था वो क्या था, forty fifty four point twenty three. तो अब जो चांसेस है cut-off होने के वो क्या है, fifty one point fifty. Okay, इससे ज़्यादा cut-off, इससे डाउन cut-off नहीं जाने वाला, मैं पहले बता दूं आपको, according to your district wise बता रहा हूँ, ठीक है। पहले अगर बात करूँ मैं आर बी ए का, तो आर बी ए का cut-off था पहले सांबा डिस्ट्रिक्ट में fifty two point sixty six, अब cut-off के चांसेस हैं फिफ्टी प्लस ही रहने वाले हैं, इससे कम नहीं रहने वाले, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट अगर मैं बात करूँ कैटेगरी वाइज कैटेगरी वाइज तो पोस्टें काफ़ी कम हैं, ठीक है, इतनी पोस्टें ही नहीं है। अगर मैं बताऊँ इतना ज़्यादा इतना कम जा सकता है मेरिट, तो मैं मैं नहीं आपके साथ शेयर कर सकता क्योंकि पोस्टें ही नहीं है इतनी, अकॉर्डिंग टू your पोस्टें वो भी चेकआउट करना होगा हमें, ठीक है, प्रॉपर पूरी तरह से एनालाइज करके ये cut-off मैंने तैयार किया है, ठीक है। वहीं मैं बात करूँ एस सी की, अगर बात करूँ तो एस सी का जो cut-off है अपना सांबा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, forty three point eighty eight पहले था, तो अब फोर्टी वन पॉइंट प्लस जो है जिनके चांसेस है, ठीक है। वहीं मैं बात करूं अगर उधमपुर की, तो उधमपुर का cut-off जनरल का fifty plus six fifty point sixty five था पहले, तो अब जो है फोर्टी एट वाले इन है, ठीक है। ऐसे करके मैं बात करूं जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, सबका cut-off मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, ठीक है। ओके, ये रहा आपका जम्मू, जो जम्मू वाले हैं, ठीक है, जम्मू डिवीजन जम्मू डिवीजन में जितनी भी डिस्ट्रिक्ट फॉल करती है उनका, ठीक है। वहीं मैं कश्मीर डिवीज़न की बात करूं तो श्रीनगर में जो जनरल वाले बच्चे हैं उनका पहला cut-off जो था वो क्या गया था फर्स्ट लिस्ट का फिफ्टी पॉइंट सेवेंटी फाइव, तो अब जो cut-off जाने के चांसेस है वो फोर्टी एट प्लस ही रहेगा। ओके, वहीं आर बी आई की बात करूं forty seven point ninety two था, अब जो फोर्टी सिक्स प्लस होने के चांसेस हैं, ठीक है। वहीं बात करूं एस टी की, तो पहले जिनका cut off thirty nine point fifty five था, अब थर्टी सिक्स वाले इन हैं, उनके चांसेस हैं। ओके, ऐसे बात करूं मैं अनंतनाग की, तो अनंतनाग की अगर बात करूं मैं वहीं एस सी की, तो उनका cut-off पहले था फोर्टी पॉइंट ट्वेंटी फाइव, तो अब जो है thirty thirty seven point plus जो है जिनके नंबर हैं तो उनके चांसेस है। ओके, ऐसे करके यहाँ पे मैंने जो है कश्मीर डिवीज़न के जितना भी cut-off जो है मुझे लगा एनालाइज करके जो बेटर लगा, जो मुझे लगा कि ऐसा cut-off बन सकता है, ठीक है, वो मैंने यहाँ पे पूरा तैयार किया है। सो ये इसका पी डी एफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो अगर मैं वीडियो में आपको एक डिस्ट्रिक्ट का cut-off बताऊंगा तो वीडियो लंबी हो सकती है, सो मुझे बेटर नहीं लगता कि आपको जो है वीडियो लंबी बने। सो बेटर यही रहेगा मैं इसका जो है पी डी एफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके आप जो है अपनी डिस्ट्रिक्ट वाइज अपना cut-off चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। सो ऐसी और वीडियो के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.
सो अगर आपका कोई क्वेरी कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।